अस्सलाम वालेकुम। क्लास सेवन्थ के मैथमेटिक्स में हम अलेवेंथ चैप्टर की चौथी एक्सरसाइज का चौथा क्वेश्चन करने जा रहे हैं। इस क्वेश्चन में हमें दो पार्ट्स दिए गए हैं और दोनों पार्ट्स में हमें एक ही चीज़ पहले लेनी है that is common जो हमें क्वेश्चन हमसे पूछा जा रहा है a veranda of width 2.25 metre is constructed all along outside a room अब देखिए यहाँ पे आउटसाइड एक एक रूम के आउटसाइड हम वेरेंडा कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं। रूम के डायमेंशंस हम बाद में देख लेंगे, पहले देख लेंगे कि ये जो कंसेप्ट हमें दिया गया है आउटसाइड का, और किसी किसी क्वेश्चन में यहाँ पे इनसाइड का भी है। तो पहले हम देख लेंगे कि ये वेरेंडा जो है रूम से, वेरेंडा की जो बाउंड्री, आउटर बाउंड्री है, वो रूम की बाउंड्री से बड़ी होगी चूँकि हर तरफ। अब रूम के हमें जो डायमेंशंस दिए गए हैं 5.5 मीटर लॉन्ग, रूम जो है वो पाँच अशेरिया पाँच यानी साढ़े पाँच मीटर लंबा और चार मीटर चौड़ा है, चार मीटर चौड़ा है। और जो वेरेंडा की बाउंड्रीज है, जो विड्थ ऑफ the veranda है, width that is 2.25 metre, 2.25 metre on every side. अब हम अगर यहाँ पे देख लें, हमें दो रेक्टेंगल्स मिली, जैसा कि हम इस चैप्टर में करते आ रहे हैं कि हमें अगर ये जो यहाँ पे एरिया ऑफ वेरेंडा चाहिए होगा, फॉर एग्जांपल वो चाहिए भी हमें पहले पार्ट में वही दिया गया है, तो हम आउटर रेक्टेंगल के एरिया से इनर रेक्टेंगल का एरिया सब्ट्रैक्ट करके वो निकाल लेते हैं। तो अगर हम यहाँ पे एक रूम कंसिडर कर लें, let it be A B C and D, और वेरेंडा जो है that is E F G and H, ठीक। तो इस तरह से हम आउटर डायमेंशंस और इनर डायमेंशंस पहले लेंगे। Dimensions of room with veranda, पहले हम देखेंगे कि वेरेंडा जो निकाला गया है अलॉन्ग विद वेरेंडा कितनी डायमेंशंस होंगी। पहले लेंथ देखेंगे, लेंथ लेंथ जो ऑलरेडी रूम की थी that was 5.5 metre, तो इसमें अब दोनों साइड से लेंथ यहां से भी सवा दो मीटर और यहां से भी सवा दो मीटर ऐड हो जाएंगे, plus 2.25 metre plus 2.25 metre. तो ये जहन में रखना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि ये दो साइड से ऐड हो जाता है।
वेरेंडा की जो बाउंड्री है ये ये एक तो साढ़े पाँच यहाँ तक और सवा दो यहाँ से और सवा दो यहाँ से, सवा और सवा दो और सवा दो हो गए साढ़े चार और साढ़े पाँच, दैट इज़ टेन मीटर्स। अब वेरेंडा की जो लेंथ है वो है दस मीटर की। इसी तरह से जो ब्रेथ ऑफ वेरेंडा है, ब्रेथ ऑफ वेरेंडा कितनी होगी अलॉन्ग विद रूम, ठीक है ना, ये सिर्फ वेरेंडा नहीं है, ये अलॉन्ग विद रूम है। वो ऑलरेडी रूम की चार मीटर थी और इसमें सवा चार मीटर, साढ़े चार मीटर और ऐड हो जाएंगे, ठीक है ना। इन दोनों को मिला के मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, तो हो गए चार और चार आठ, यानी साढ़े आठ, साढ़े आठ मीटर। अगर हम देख लेंगे area of room with veranda, area of room with veranda, तो वो कितना होगा, that will be length into breadth. तो लेंथ है यहाँ पे दस मीटर और ब्रेथ है एट पॉइंट फाइव मीटर्स, यानी eight point five into ten that is eighty five square metres. तो this is the area of the room with veranda. Area of room with veranda कितना है, पचासी स्क्वायर मीटर्स। ये हम लिख के रखेंगे यहाँ पे साइड में, पचासी स्क्वायर मीटर्स। अब हम सिर्फ जो रूम के, रूम के डायमेंशंस वो लेंगे, वो चूंकि हमें क्वेश्चन में दिए गए हैं वहीं से, और फिर देखेंगे रूम का एरिया कितना है। Area of room, area of room means without veranda, veranda के बगैर एरिया कितना होगा, that will be length into breadth, चूंकि दोनों वहां से दिए गए हैं, five point five into four, five, four five are twenty, four five are twenty plus that is twenty two square metres. तो रूम का जो एरिया है वो है ट्वेंटी टू स्क्वायर मीटर्स और रूम प्लस वेरेंडा का एरिया कितना है, एटी फाइव स्क्वायर मीटर्स। अब पहला पार्ट देखिए इस क्वेश्चन का, एरिया ऑफ वेरेंडा। तो एरिया ऑफ वेरेंडा कितना होगा, that will be equal to area of room with veranda that is 85 square meters minus area of room that is 22 square meters. तो पचासी में से बाईस निकालो तो तिरसठ रह जाते हैं, 63 square meters. This is the area of the room. तो हमें रूम का एरिया तो sorry area of the veranda, area of the room जो है वो बाईस है और एरिया ऑफ वेरेंडा कितना है, तिरसठ है, और दोनों का मिला के कितना है, पिचासी स्क्वायर मीटर्स। अब दूसरा पार्ट भी इस क्वेश्चन का है, the cost of cementing the floor of veranda at the rate of rupees two hundred per square metres. बहुत ज़्यादा रेट लेते हैं। अगर हर किसी स्क्वायर मीटर का हम दो सौ रुपये अदा करें सीमेंट करने के लिए, सिर्फ सीमेंट करने के लिए, और रेट ऑफ सीमेंटिंग, Per square metre that is equal to two hundred. तो हमें हमसे क्या पूछा जा रहा है कि पूरे वेरेंडा का अगर हम पूरे वेरेंडा की सीमेंटिंग कर लें तो आप बताइए हमें कि हमें कितने पैसे अदा करने होंगे। तो cost of cementing veranda that will be equal to area of the veranda into rate into two hundred, इतने रुपीस, ठीक है ना। तो कितने होते हैं, एक तो दो ज़ीरो यहाँ पे ऑलरेडी है, two three are six, two six are twelve, तो बारह हज़ार छः सौ रुपये जब हमारे पास होंगे तभी हम इस वेरेंडा का मतलब कि सीमेंटिंग कर सकते हैं। टोटल जो कास्ट हमें लगेगा इसको सीमेंट करने में वो होगा कितना, बारह हज़ार और छः सौ रुपये।